हेलो दोस्तों, Tax News India चैनल पर आपका स्वागत है। जिस न्यूज़ का आप वेट कर रहे थे काफ़ी देर से कि Tax Audit Report की ड्यू डेट है furnishing की जो है वो बढ़ाई जाए, CBDT ने उसके बारे में सर्कुलर एक दो हज़ार बाईस इशू कर दिया है। ग्यारह जनवरी दो हज़ार बाईस को CBDT ने लिखा है कि on consideration of difficulty reported by taxpayer and stakeholder due to Covid, तो कोविड की वजह से जो है ये ऑर्डर इशू किया गया है। कोविड की वजह से जो ड्यू डेट्स हैं उनको बढ़ा दिया गया है। दोस्तों, जो Tax Audit Report की ड्यू डेट पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस थी, उसको बढ़ाकर पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस कर दिया गया है। इसके अलावा जो सेक्शन बानवे ई ट्रांसफर प्राइसिंग वाले केस थे उनके अंदर जो ड्यू डेट थी वो इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस थी, उसको भी बढ़ाकर पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस कर दिया गया है। इसके साथ दोस्तों जो Audited केसेस के अंदर ड्यू डेट थी रिटर्न भरने की वो पंद्रह मार्च दो हज़ार बाईस कर दिया है, पहले ये पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस थी। इसी तरह ट्रांसफर प्राइसिंग वाले केसेस में भी जो ड्यू डेट है वो अट्ठाईस फरवरी से बढ़ाकर पंद्रह मार्च कर दी गई है। तो ड्यू डेट्स जो कोरोना की वजह से लोग को काफ़ी दिक्कत आ रही थी वो बढ़ाने की सभी लोग डिमांड कर रहे थे, वो CBDT ने मान ली है। हालांकि ये काफ़ी लेट की गई है, परंतु लेट हो गई है तो भी कोई बात नहीं, लोगों को काफ़ी इससे राहत मिलेगी। अदरवाइज जो पेनल्टी है वो भी लग सकती थी। तो इसके अंदर एक क्लैरिफिकेशन भी दी है कि जो आपको इंटरेस्ट लगना था दो सौ चौंतीस ए के अंदर, वो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ड्यू डेट्स चाहे बढ़ा दी गई है फिर भी आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो जो अगर आपकी, आपके एसएससी की या आपकी जो है टैक्स पेंडिंग पड़ा है तो आपको वो पेंडिंग टैक्स भर देना चाहिए, नहीं तो दो सौ चौंतीस ए के अंदर आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत ही लेटेस्ट न्यूज़ आपको आ गई है। पूरी डिटेल जो है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल है। आपको अगर ये पोस्ट अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। धन्यवाद दोस्तों।